महालेखाकार प्रवीण कुमार के संरक्षण में मनोरंजन क्लब एजीआरसी कार्यालय महालेखाकार महाराष्ट्र nagpur को आई एंड ए डी पश्चिम क्षेत्र क्रिकेट टूर्नामेंट का आयोजन करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस तीन दिवसीय पश्चिम क्षेत्रीय टूर्नामेंट का शुभारंभ 4 मई और समापन 6 मई को होगा, ऐसी जानकारी महालेखाकार के वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा पत्र परिषद में दी गई। इस समय में पत्र परिषद में पत्रकार बड़ी संख्या में मौजूद।
भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा विभाग की खेलों को प्रोत्साहित करने की परंपरा रही है। तदनुसार भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षा कार्यालय नई दिल्ली के अधीन क्षेत्रीय और अंतर क्षेत्रीय स्तरों पर विभिन्न खेलों में वार्षिक टूर्नामेंट आयोजित करता है। अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर के प्रतिभाशाली खिलाड़ियों से भरी विभिन्न महालेखाकार कार्यालयों की टीम इस टूर्नामेंट में खिताब के लिए दमदार प्रदर्शन करती है। इस वजह से टूर्नामेंटों मानक काफी उच्च है। माननीय महालेखाकार श्री प्रवीर कुमार के संरक्षण में मनोरंजन क्लब एजीआरसी कार्यालय महालेखाकार महाराष्ट्र nagpur को आई ए एंड एडी पश्चिम क्षेत्र क्रिकेट टूर्नामेंट को आयोजित करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस तीन दिवसीय पश्चिम क्षेत्रीय क्रिकेट टूर्नामेंट का शुभारंभ 4 मई 2022 को होगा और 6 मई 2022 को इस स्टेडियम में मैच का समापन भी होगा। पहला टूर्नामेंट वीसीए ग्राउंड कलमना, दूसरा टूर्नामेंट divisional sport association Madhya railway Ajni तथा तीसरा doctor Ambedkar college ground Deekshabhoomi में खेला जाएगा। वीसीए स्टेडियम nagpur के पुलिस आयुक्त श्री अमितेश कुमार दिनांक 4 मई को सुबह साढ़े आठ बजे टूर्नामेंट का उद्घाटन करेंगे। श्री आर तिरुपति वेंकट स्वामी महालेखाकार nagpur और हेमंत गांधी सचिव विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन nagpur विशिष्ट अतिथि होंगे। श्री डॉक्टर छेरिंग दोरजे आईपीएस विशेष पुलिस महानिरीक्षक nagpur रेंज के हाथों 6 मई 2022 को सुबह साढ़े ग्यारह बजे टूर्नामेंट के पुरस्कार वितरण किए जाएंगे। इस अवसर पर शहर के पूर्व अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी श्री प्रशांत वैद्य विशिष्ट अतिथि होंगे। महालेखाकार कार्यालय nagpur, जयपुर, रायपुर, राजकोट, अहमदाबाद, मुंबई, ग्वालियर और भोपाल सहित कुल 8 टीमें इन 3 दिनों के दौरान शीर्ष सम्मान के लिए खेलेंगी।
दर्शकों नमस्कार, इस समय बीसीएन के टीम महालेखाकार कार्यालय में हम आपको बता दें कि Indian audit and accounts department की ओर से कुछ क्रिकेट की प्रतियोगिता होने जा रही है, जिसके अंदर क्या होने वाला है, कितनी टीमें इसमें पार्टिसिपेट करने वाली है और ये लेने के पीछे का उद्देश्य क्या है, ये तमाम बातें जानेंगे। इस समय हमारे साथ में, अ, यहाँ के, अ, अधिकारी स-, है, उनसे जानना चाहेंगे। सर, ये बताएं कि जिस प्रकार से इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, ये लेने के पीछे का पहले तो उद्देश्य क्या है?
इस कार्यक्रम के लेने का पीछे उद्देश्य है कि जो हमारे, अ, विविध खिलाड़ी है और जो एक हम कार्यक्रम ऑफिस में एक नियम नियम निरंतर एक कार्य करते रहे तो ये हमारे लिए एक छोटा सा ब्रेक का जैसा हो जाता है, जिससे हमें और काम करने की ऊर्जा मिले और जो हमारे जो स्पोर्ट्स कोटा में शामिल हुए कर, कर्मचारी है उनको अपनी प्रतिभा दिखाने का और उनका जो निरंतर जो अभ्यास करते रहते हो खेल का वो उस सामने आए और हमको दिखे कि उनकी जो प्रतिभा है वो भी हम बाहर के लोगों को या फिर बाहर के लोगों लोगों के सामने रख सके, बाहर की दुनिया को रख सके, ये एक हमारा छोटा सा प्रयास है।
बिल्कुल, इस समय में एक बेहतरीन खिलाड़ी अक्षय वाडकर हमारे साथ में, उनसे जाने। अक्षय, ये बताइए कि यूँ तो आठ टीमें कुल मिलाकर खेल रही है, कौन सी टीम से आपको खतरा महसूस हो रहा है या कौन सी टीम आपसे अव्वल है या कैसे उसको डिफेंड करूँ?
ऐसा कोई खतरा है ना, ऐसा कुछ नहीं है। जो हम भी अच्छे हैं वो भी अच्छे हैं, जो समय पे जो अच्छा खेलेगा वो बेस्ट रहेगा, बेस्ट एफर्ट सभी को देना है। अच्छा।
कुल कितनी टीमें खेलने वाली है?
एट टीम्स खेलने वाली है। अभी फिक्सचर्स अभी डिसाइड नहीं हुआ है, जैसे फिक्सचर्स जैसे टीम पता चलेगी जो टीम से खेलना है तो उस हिसाब से हम प्लानिंग करेंगे और फिर उनको फिर अटेंड करेंगे।
महालेखाकार एक बहुत बड़ा कार्यालय है, लेकिन मैं सर से ये पूछना चाहता हूँ कि सर, आपने ये जो क्रिकेट की प्रतियोगिता ली है और भी अन्य खेल है, उन खेल को बढ़ावा देने के लिए भविष्य में आपकी क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है?
भविष्य में तो हम बढ़ावा देते रहेंगे अन्य खेलों का भी, पर मैं आपको बता दूं कि आ, आ, क्रिकेट के अलावा भी हमारा का, कार्यालय बहुत सारे खेलों का आयोजन करते आ रहा है। इस बार हमें इस कार्यालय को क्रिकेट का आयोजन करने की आ, एक संधि प्राप्त हुई है। इसके अलावा हमने football, hockey, carrom, table tennis, badminton इन जैसे खेलों का भी आयोजन करते आ रहे हैं और हम आगे भी करते रहेंगे।
इस खेल को लेके कितना डिपार्टमेंट में खुशियाँ है या क्या किस प्रकार की तैयारियाँ पूरी हो चुकी है?
देखिए, ये हमारे खिलाड़ियों के लिए जो स्पोर्ट्स कोटा अंतर्गत शामिल होते हैं उनके लिए तो अपना प्रदर्शन दिखाने का, अपनी जो सिलेक्शन है उसको सेटिस्फाई करने का, ये उनके उच्च अधिकारियों के प्रति और बाकी दर्शकों के प्रति ये तो चांस होता ही है। लेकिन साथ ही साथ ये डिपार्टमेंट का ये प्रयत्न भी होता है कि हमारे जैसे अब nagpur का कार्यालय है, हमारे पास 500 से अधिक कर्मचारी संख्या है। इसमें से हम ये जो इतने बड़े तौर पे हम ये टूर्नामेंट का आयोजन जब करते हैं तो इसमें हम जितने हमारे इसको सुलभ तरीके से अच्छे से ये टूर्नामेंट हुआ करना चाहिए, इसके लिए हम पूरे जो हमारे कर्मचारी हैं इनको ज़्यादा से ज़्यादा इसमें शामिल होने के लिए निमंत्रित करते हैं, उनको प्लानिंग की जवाबदारी देते हैं, उनको एग्जीक्यूशन की जवाबदारी देते हैं। इसके कारण ऑफिस में एक उत्साह का वातावरण होता है, उत्साह निर्मित होती है। हम सबके लिए ये एक बड़ा जश्न का माहौल होता है। गैदरिंग तो होता ही है, लेकिन ये खेल के प्रति जो संघ भावना होती है और ये हमें एक प्रयास देता है, एक हमें चांस देता है कि हम अपने कर्मचारियों में भी इसको उत्साह को हम ये जो ट्रांसफ़र कर सके। ये हमारे कर्मचारियों में भी फिर एक वो उत्साह का माहौल है। ये अगले हर साल, ये पूरे साल के लिए ये हमारे साथ रहेगा और अगले साल जैसे प्रतियोगिता आएगी हमें कोई और गेम का आयोजन करने का मौका मिलेगा, तो हम ये हर साल का ही हमारा ये इसमें उद्देश्य होता है।
खेल को बढ़ावा देना ये हर किसी का काम है और इसी प्रकार का कामकाज इस समय में महालेखाकार की ओर से हो रहा है और यकीनन यदि ऐसा होता रहा तो उन खिलाड़ियों का जीवन संवर्धन अच्छे से होगा और खेल को बढ़ावा होगा, क्योंकि विदर्भ हो या महाराष्ट्र हो या देश को हो, यहाँ पे खिलाड़ियों की खान कही जाती है, मगर आए दिन जिस प्रकार से सरकार की ओर से जो सुविधाएं नहीं दी जाती है, शायद इस महालेखाकार की ओर से दी जाए और इनका जीवन संवर्धन अच्छे से हो और इस गेम को बढ़ावा मिलना चाहिए। साथ ही साथ अन्य खिलाड़ी, अन्य गेम का भी विचार होना चाहिए, यही समय की मांग है। लेखाकार से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरा, BCN news nagpur.
Studio.